आज हम बनाएंगे ये एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी chocolate cake. और आज के इस केक की सबसे खास बात ये है कि इसमें आज हमने कोई भी मैदा यूज़ नहीं किया है और आइसिंग के लिए कोई क्रीम भी यूज़ नहीं की है, ना ही कोई फ्रेश क्रीम ना व्हिपिंग क्रीम। और जो गार्निशिंग्स डेकोरेशंस देख रहे हो ना आप, इसे भी हमने घर पर पड़े हुए बिल्कुल आलतू फालतू के सामान के साथ ही बनाया है। तो बहुत ही जुगाड़ू सा केक है और एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये। तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी, और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के इस केक को बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर ये तीन चौथाई कप सूजी ली है और मेरे पास ये रेगुलर सूजी थी जिसे हम रूटीन में इडली वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आपके पास जो भी सूजी हो, मोटी वाली हो या फिर बारीक हो, वो यूज़ कर सकते हो आप, क्योंकि हमें सूजी को पीसना ही है। तो बस इस सूजी को एक ग्राइंडर जार में डाल के ना हमें इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। तो सूजी को मैंने ग्राइंड कर लिया है और आप देख रहे हो कि अब इसका पाउडर बन गया है। पहले सूजी मेरे हाथ में ऐसे लग नहीं रही थी, बट अब ये पाउडर फॉर्म में है तो मेरे हाथों पर ये पाउडर लग रहा है। तो एकदम फाइन पाउडर बना लेना हमें, जितना मैक्सिमम आप इसको ग्राइंड कर सकें। तो बस इसे अब हम एक साइड पर रखते हैं और इसे अब हम बनाएंगे अपना केक का बैटर, जिसके लिए सबसे पहले बोल में डालेंगे एक चौथाई कप जितना Oil, साथ में डालेंगे एक तिहाई कप दही, आधा कप पिसी हुई चीनी। दही की जगह आप इसमें दो एग्स भी डाल सकते हो। तो इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तीस चालीस सेकंड तक, ताकि ये एकदम क्रीमी और एरी हो जाए। और इसके बाद ये जो सूजी हमने ग्राइंड करके रखी थी ना, अब ये हम डाल देंगे इस मिक्सचर में और बस इसे भी मिक्स कर लेना है। और अभी आप देख रहे हो कि ये जो मिक्सचर है ये थोड़ा थिक है, तो इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैं अभी इसमें एक चौथाई कप दूध ऐड कर रही हूँ। ये नॉर्मल उबला हुआ दूध है जो रूम टेम्परेचर के ऊपर है, तो इसे भी डाल के मिक्स कर लेना है। तो बस इसे मिक्स करने पर अब इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, ये अभी आप देख रहे हो कि नॉर्मल केक बैटर की तरह है। तो एक बार के लिए हम ऐसी कंसिस्टेंसी रखेंगे। तो बस अब इस मिक्सचर को ना हम ढककर 10 मिनट के लिए कम से कम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं, ताकि सूजी जो है ये अच्छे से फूल जाए। और इतनी देर में अब मैं मोल्ड को तैयार कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने आज यहाँ पे ये पाँच इंच का एल्यूमिनियम केक टिन लिया है। आपको स्टील का डिब्बा भी ले सकते हो। और इसे Oil से ग्रीस करके इसमें बटर पेपर लगा के इसे भी ग्रीस कर लेंगे। और इसके बाद इसको बेक करने के लिए कढ़ाई को गर्म करेंगे। आप अवन भी ले सकते हो, अवन को गर्म होने के लिए रख दीजिएगा। मैंने मोटे तले की कढ़ाई में थोड़ा नमक डाला और स्टैंड रख के सब इसे ऊपर से ढक देंगे और दस मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर गर्म होने देंगे। आ, इसके बाद अब ये जो सूजी मिक्सचर है ना, इसको मैंने सिर्फ दस मिनट के लिए ही रखा था, क्योंकि आज मेरे पास टाइम थोड़ा सा कम है। और आप देख रहे हो कि सूजी का बैटर जो है ये पहले से थोड़ा सा थिक हुआ है, तो बाद में हम इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए, बट अभी फ़िलहाल के लिए बाकी के Ingredients ऐड करने हैं। तो बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे और इसमें सबसे पहले डालेंगे दो बड़े चम्मच आटा। ये गेहूं का आटा है तो ये डाल रही हूँ मैं इसमें, क्योंकि आज के इस केक में ना मुझे मैदा बिल्कुल भी ऐड नहीं करना था और सूजी को हल्का सा बाइंड करने के लिए ना हमें आटा या मैदे में से कुछ ना कुछ डालना है। तो मैंने इसमें डाला दो बड़े चम्मच आटा और साथ में बेकरी जैसा टेस्ट देने के लिए मैंने इसमें दो बड़े चम्मच Milk Powder ऐड किया है। इसके लिए Milk Powder या इस तरह से डेयरी वाइटनर्स जो मिलते हैं मार्केट में वो यूज़ कर सकते हो आप। वैसे चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। और साथ में चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप Cocoa Powder.
और Baking Powder की जो क्वांटिटी है ना, ये हमें जो मेन इंग्रेडिएंट यानी कि जो सूजी है हमारी, अगर आप मैदा डाल रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग, बट आज सूजी थी तो सूजी की मेजरमेंट्स के अकॉर्डिंग ही डालनी है। तो तीन चौथाई कप मैंने सूजी ली थी तो Baking Powder हम डालेंगे तीन चौथाई छोटा चम्मच, जिसके लिए आधा छोटा चम्मच और एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने डाल दिया Baking Powder. और एक चौथाई छोटा चम्मच ही इसमें डाल देंगे Baking Soda. साथ में एक पंच नमक डाल के इन सारी चीज़ों को छान लेना है। और इसके बाद ना अब इस चॉकलेटी फ्लेवर को और भी ज़्यादा एनहेंस करने के लिए मैं इसमें आधा छोटा चम्मच जितना कॉफ़ी पाउडर ऐड कर रही हूँ। कॉफ़ी डालना ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, बट हल्की सी कॉफ़ी चॉकलेट के फ्लेवर को बहुत ही ज़्यादा अच्छे से एनहेंस कर देगी, आप ज़रूर डालिएगा। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अभी आप देख रहे हो कि मिक्सचर बिल्कुल ही ड्राई है, तो अभी मैं इसमें एक चौथाई कप जितना दूध और ऐड कर रही हूँ, इसे मिक्स कर लेंगे। और अभी भी ये मिक्सचर मुझे थोड़ा सा थिक और लग रहा है तो दो बड़े चम्मच जितना दूध मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ। तो टोटल आज मैंने इसमें आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच दूध ऐड किया है। आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग रख लीजिएगा। और इसी के साथ हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। आप देख रहे हो इसकी कंसिस्टेंसी नॉर्मल बैटर की तरह रखनी है, रिबन जैसा फ्लोई बैटर है ये। तो बस अब हम अपने इस बैटर को डाल देंगे इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा सा टैप कर लेंगे। आ इसके बाद अब ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी, अब ये भी अच्छे से गर्म हो गई है, तो केयरफुली मोल्ड को इसमें रख देना है। और इसे ऊपर से ढक के अब हम इस केक को लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 30 से 35 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार 25 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन में इसी केक को बेक करने के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 30 से 35 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को रखे हुए ना मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं। आप देख रहे हो कि केक काफ़ी अच्छे से फूल गया है। सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके जब मैंने चेक किया तो ये भी बिल्कुल ड्राई है। इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस इस मोल्ड को अब हम निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और इस केक को ढककर थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख दीजिएगा ताकि ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। और इतनी देर में अब हम अपने केक के लिए आइसिंग बनाएंगे। तो आज ना मुझे ये chocolate truffle cake बनाना था, बट उनको ना बहुत ज़्यादा हैवी केक नहीं चाहिए था जिसके लिए मैं आज ये केक बना रही थी, तो इसलिए आज का जो चॉकलेट ट्रफल है वो मैंने दूध के साथ बनाया है। इसकी रेसिपी मैं वैसे पहले सेवन स्पून केक में भी शेयर कर चुकी हूँ, वही सेम रेसिपी मैं आज यूज़ कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर आज ली है 260 ग्राम Dark Compound Chocolate और साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ एक तिहाई कप जितना दूध और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा फ़ैट ऐड करने के लिए इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच जितना Butter. और इसके बाद अब हम इसे मेल्ट कर लेंगे। आप चाहो तो डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर सकते हो, वो कैसे करना है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मैं आज इसे माइक्रोवेव कर रही हूँ, तो थर्टी थर्टी सेकेंड्स के इंटरवल पे माइक्रोवेव किया और अब आप देख रहे हो कि चॉकलेट कितनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसी के साथ हमारा ये लशियस Chocolate Ganache तैयार हो गया है। तो बस इस गनाश को पहले दो तीन मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर आ जाने देंगे और फिर इसके बाद इसको उठा के हम फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं, नॉर्मल फ्रिज सेक्शन में रख देंगे बीस पच्चीस मिनट के लिए या तब तक जब तक ये थोड़ा सा सेट होकर स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। और इसके बाद अब हमारा ये जो केक रखा था हमने ये भी अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसको हमें डीमोल्ड कर लेना है। तो सबसे पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग कर लेंगे और फिर इसे किसी भी बोर्ड या प्लेट के ऊपर निकालिए, ये बहुत ईजीली बाहर आ जाएगा।
और इसी के साथ सिर्फ सूजी से बना हुआ आज का हमारा ये एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी केक तैयार हो गया है। आप देख रहे हो इसका टेक्सचर एकदम जालीदार है केक और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो आपने देखा कि बिना मैदा यूज़ किए भी हम घर पर केक बना सकते हैं और बिल्कुल सेम टेक्सचर रहेगा मैदे जैसा। तो आपको अगर मैदा नहीं खाना है तो आप इस तरह से ये सूजी वाला या आटे वाला केक भी मैंने पहले शेयर किया है तो वो भी यूज़ कर सकते हो, वो भी बना सकते हो घर पे। तो चलिए अब हम अपने इस केक की आइसिंग कर लेंगे, जिसके लिए सबसे पहले ऊपर का ये जो अनइवन बल्जिंग पार्ट है इसको निकाल देना है। और वाह, इसके अंदर का टेक्सचर देखिए आप, एकदम जालीदार है ये केक। क्या आपको लग रहा है कि बिना मैदे का है ये? आप बनाइए इस तरह से इसे, कोई भी नहीं बता पाएगा कि बिना मैदे का बना हुआ केक है ये। चलिए इसके बाद अब इस केक को मैं तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ। वैसे ये केक की हाइट काफ़ी अच्छी आई है, आप इसमें से चार लेयर्स भी निकाल सकते हो, बट आज मुझे इसे तीन लेयर्स में ही कट करना है। तो दो कट लगाने के बाद मैं इसे थ्रेड से कट कर रही हूँ। तो हमारी ये लेयर्स आ गई हैं। इसके बाद अब हमने ये जो गनाश बना कर रखा था, अब आप देख रहे हो कि ये थोड़ा सा सेट हो गया है। तो इस गनाश को ना चम्मच से ही एक मिनट के लिए हम थोड़ा सा फेंट लेंगे, यानी कि थोड़ा विप कर लेंगे। इससे गनाश जो है ये अच्छी सी कंसिस्टेंसी में भी आ जाएगा और हल्का सा लाइट भी हो जाएगा ये। तो बस एक मिनट तक विप करने के बाद अब फाइनली मेरा ये गनाश तैयार हो गया है। आप देख रहे हो कि हल्की हल्की पीक्स भी बन रही हैं इसमें। तो बस अब हम अपने केक की आइसिंग स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए केक बोर्ड के ऊपर सबसे पहले थोड़ा सा गनाश लगा देंगे और इसके ऊपर रखेंगे अपनी केक की पहली लेयर। और इसे हमें मॉइस्ट करना है शुगर सिरप के साथ, जिसके लिए मैंने आधा कप गर्म पानी में एक चम्मच चीनी को घुलने तक मिक्स किया था। और जब ये पानी ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गया ना, तब इससे मैं अपने केक को मॉइस्ट कर रही हूँ। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कि पता कैसे चलेगा कि अच्छे से मॉइस्ट हुआ है या नहीं, तो जब आप मॉइस्ट करने के बाद इस तरह से फिंगर लगाओगे ना तो हल्का सा पानी ऊज़ आउट होगा, इसका मतलब है कि ये अच्छे से मॉइस्ट हो गया है। तो बस इसके बाद अब इसके ऊपर लगाएंगे ये गनाश। मैं पाइपिंग बैग में फिल करके लगा रही हूँ और आप देख रहे हो कि कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है इसकी। आ इसके बाद चाहो तो हल्का से इसे स्मूथ कर सकते हो। वैसे आजकल गर्मी है तो स्पैचुला को गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है, नहीं तो हल्के से गर्म पानी में डिप करिए और फिर कपड़े से पोंछ के इसके साथ स्मूथ कर लीजिए। तो बस इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी केक की सेकेंड लेयर और इसको भी मॉइस्ट करेंगे और इन सारे स्टेप्स को अब हमें रिपीट करना है। अच्छा, अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं और आपके लिए ये यूज़फुल हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और उसी के साथ में एक बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरी वीडियोस की सारी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें और ये बिल्कुल फ्री है। तो बस ये टॉप लेयर रख के इस पूरे केक को मैंने एक बार गनाश से कवर कर लिया है। और इसके बाद ना अब इस केक की जो गार्निशिंग है उसके लिए ना मैं आपको एक बहुत ही ईजी और एक जुगाड़ू तरीका बता रही हूँ, जिसके लिए हमें लेनी है फॉइल। ये नॉर्मल रेगुलर एल्यूमिनियम फॉइल है जो हम रूटीन में यूज़ करते हैं। तो थोड़ी लंबी सी फॉइल को ना इस तरह से ले लीजिए और इसके बाद अब इस फॉइल को ना हम पहले इस तरह से मोड़ लेंगे। बस ऐसे रैंडम सी बॉल बना लो इसकी, क्रश कर लेना है बेसिकली इसे और फिर इसको केयरफुली खोल लेंगे। कहीं से अगर खुलते हुए फॉइल फट रही है तब भी कोई बात नहीं, हल्का हल्का सा ऐसे एक दूसरे के ऊपर नीचे कर दीजिए, क्योंकि हमें वैसे भी इसमें एक रैंडम सा पैटर्न चाहिए। आ, इसके बाद सबसे पहले इस फॉइल की जो हाइट है ना इसको मैं नाप लेती हूँ अपने केक की साइड पे रख के। तो इतनी केक की हाइट जितनी फॉइल को मैं कट कर रही हूँ।
आ, इसके बाद अब ये जो लंबा टुकड़ा आ गया ना मेरे पास, इसके ऊपर हम अपनी Chocolate की डेकोरेशंस बनाएंगे, जिसके लिए मैंने थोड़ी सी Dark Compound Chocolate को मेल्ट कर लिया है। आप कोई भी अपनी मनपसंद Chocolate ले सकते हो, वाइट या फिर मिल्क कंपाउंड। तो इस मेल्टेड Chocolate को ना बस इस तरह से हमें इसके ऊपर डाल देना है और इसके बाद इसे स्प्रेड कर लीजिए। मेरी ये Chocolate अभी थोड़ी सी कम लग रही है मुझे, तो मैंने हल्का सा स्प्रेड करने के बाद ना थोड़ी सी Chocolate को फटाफट से और मेल्ट किया और इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं। और बस इसको बस इसी तरह से हमें स्प्रेड कर लेना है। कोई डिज़ाइन कोई पैटर्न नहीं बनाना, बस आपको एक पतली सी लेयर में इसको स्प्रेड कर लेना है और बहुत ज़्यादा पतली लेयर नहीं रखेंगे हम। आ, इसके बाद क्योंकि आजकल मेरे यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो मैं सिर्फ ना इसको आधे से एक मिनट के लिए फ्रिज में रख रही हूँ। हमें Chocolate को हार्ड नहीं होने देना है। वैसे तो आप किचन काउंटर पर ही रखा रहने दीजिए, इतनी सी Chocolate सूख जाएगी, थोड़ी सी सेट होगी कि जब आप इसको हाथ लगाएं तो ये आपके हाथ पे ना लगे। बट अभी भी ये बिल्कुल सॉफ्ट है कि मैं इसको किसी भी शेप में मोल्ड कर सकती हूँ। बट अगर आपको भी फ्रिज में रखना पड़ रहा है मेरी तरह तो प्लीज़ आधे से एक मिनट, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है हमें। बस जैसे ही आपको लगे कि Chocolate अब हाथ पे नहीं लग रही है तो साथ के साथ इसको निकालिए और फिर हम अपने केक की साइड पर इस तरह से इसको लगा देंगे। तो इस तरह से ना अच्छे से सारी साइड्स पर केक के इसको हमें चिपका देना है। और इसके बाद अब इसके ऊपर का ये जो एक्स्ट्रा पोर्शन दिख रहा है इसको भी मैं बस इस तरह से इसके ऊपर फोल्ड कर रही हूँ। आप देख रहे हो कि मेरी Chocolate अभी इतनी सॉफ्ट थी कि वो गिरी भी नहीं है, मेल्टेड फॉर्म में भी नहीं है, बट इतनी सी है कि मैं उसको किसी भी शेप में एडजस्ट कर सकती हूँ। तो बस इस तरह से इसको अच्छे से प्रेस करके लगा दिया मैंने। और इसके बाद अब हम अपने इस केक को फ्रिज में रख देंगे। पंद्रह बीस मिनट में तो ये Chocolate अच्छे से सेट हो जाएगी। आप आधे पौने घंटे के लिए रख सकते हो। और इसके बाद अब निकाल कर हम सबसे पहले ये फॉइल हटाएंगे। हो सकता है कि फॉइल निकालते हुए हल्की हल्की सी Chocolate इसी के साथ इसमें आ जाए आपके पास, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बस हल्का हल्का सा वहाँ से Chocolate को वापस से प्रेस कर दीजिएगा। नीचे क्रीम या गनाश तो लगा ही हुआ है, उस वजह से Chocolate अच्छे से वापस से चिपकती जाएगी। बस केयरफुली हमें इसे हटाना है। तो जैसे जैसे इस फॉइल को मैं हटाती जा रही हूँ, आप देख रहे हो कि नीचे कैसे एक रैंडम सा पैटर्न निकलता आ रहा है। तो इस तरह से फॉइल पेपर से ना आप ऐसी गार्निशिंग्स या फिर कुछ और तरह की गार्निशिंग्स भी कर सकते हैं। अगर आपको सीखनी है तो मुझे बताइएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं शेयर करूँगी उनकी रेसिपीज़ भी। तो बस इस तरह से ये निकालने के बाद अब मैंने ली है थोड़ी सी गोल्ड डस्ट, जो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी। ये एडिबल गोल्ड डस्ट है जो हम केक्स वगैरह के ऊपर लगाते हैं। और ब्रश लिया है नॉर्मल सिलिकॉन वाला, मेरे पास पेस्ट्री ब्रश नहीं था। तो बस इसी के साथ मैं इसके ऊपर इस तरह से डस्ट कर रही हूँ ये Chocolate, सॉरी डस्ट। इससे ना हमारा ये जो पैटर्न है ये ज़्यादा अच्छे से विजिबल निखर के आएगा। आप देख रहे हो कितना अच्छा लग रहा है ये। और इसके बाद फाइनल गार्निशिंग के लिए थोड़े से रोजेट्स बना रही हूँ मैं बचे हुए गनाश के साथ, और ऊपर से डाल देंगे थोड़े से गोल्डन बॉल्स छोटी छोटी सी। तो बस मेरा ये chocolate cake तैयार हो गया है जिसमें मैंने कोई Maida यूज़ नहीं किया है। अगर आप बर्थडे के लिए बना रहे हो तो इसके ऊपर बर्थडे का टैग लगा दो, जो भी है जिस चीज़ के लिए भी बना रहे हो उसको वो लगा के आप देख रहे हो कि कितना एकदम प्रोफेशनल लग रहा है ये।
बहुत सिंपल तरीके से बनाया, कोई मैदा यूज़ नहीं किया है, कोई बहुत ज़्यादा फैंसी टूल्स नहीं है, बट फिर भी हमारा केक बहुत अच्छा बना है। और कट करके अगर आप देखेंगे ना तो इसके अंदर की लेयर्स एकदम परफेक्ट आई हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा बना है ये केक। तो अगर आपको भी मैदा खाने से प्रॉब्लम है या आप नहीं खाना चाहते हो तो इस तरह से केक बनाइए और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।